जब आप exercise 3.5 शाल परोगे तो 4 प्लस 2 इक्वल तो 6 और 6 6 means 6 वन डिजिट नमबर so you will be write here 6 अगर यहाँ पर 2 डिजिट नमबर होता तो हम क्या करते हैं यहाँ पर आपको उन डिजिट नमबर एंसे मिला तो आप 6 राइट कर लोगे यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो वन पर यहाँ राइट करना क्योंकि यहाँ पर ब्लैंक है तो 5 में आपको कुछ भी नहीं डिजिट करना तो आप 5 में आप यहाँ पर राइट कर लोगे इसी तरह से आप इसको भी कर लोगी 0 में 6 एड करोगे तो 6 वन डिजिट नमबर अगर 2 डिजिट नमबर मिलता आपको क्या करते तब आप राइट साइड डिट करते हो तो टेंस अंड यह नो एनी नमबर सो यू विल विल राइट यह तो इसी तरह से इस कोस्टेंस को आप स्वाल कर लेंगे यह बहुत ही एजी है देखिए यहाँ पर टू डिजिट नमबर तू में टू डिजिट नमबर में आड करना त्री प्लस वन इक्वल टू पूर अन 3 प्लस 2 इक्वल टो 5 7 प्लस ग्वल टो 8 और 4 प्लस 1 इक्वल टो 5 3 प्लस 1 इक्वल टो 4 7 प्लस 2 इक्वल टो 8 9 इसी तरह से हमें क्या मिल रहा यहाँ पर भी 1 digit number मिला, आपको 3 plus 1 equal to 4, no 2 digit number, so no carry, 7 plus 1 equal to 8, 8 is 1 digit number, so no any carry, आप पूरा नमबर वैसे ही write कर लोगे, इसी तरह से आप इसमें यह जो addition है, एक्सासाइज, इसमें आपको carry नहीं लेना है, यह बिल्कुल simple addition है, आपको simply इसको solve करना है, once में one solve करना, और tens में आपको 10 solve करना, ओके, now next is exercise 3.6, देखिए, यहाँ पर जो you try it करके, जो छोटे छोटे बॉक्स बने हुए हैं, उनको भी आपको solve करना है, ओके, यहाँ पर firstly देखिए, 5 plus 6 equal to 11, 11 में हम right side यहाँ write करते हैं, और आप जानते हैं, हमें two digit number मिला नहीं यहाँ पर 5 plus 6 equal to 11, two digit में हम right side यहाँ write करते हैं, और left side यहाँ पर, क्या करते हैं, carry लेते हैं, किसमें 10s में, 10s 3 है आपका, 3 में जो carry लेते हैं, उसको क्या करते हैं, उसको add करते हैं, तो 3 plus 1, हमेशा याद रखिएगा, कि two digit number हैं मिलें, हम carry लेंगे, left side, left side को उसको add करें, 3 plus 1 equal to 44 Now next is exercise 3.4, 8 plus 8, देखिए इसमें, 1s 1s number है, no any number in 10s, 10s में कोई number नहीं है, तो 8 8 को हम add करेंगे, 16, 16 is two digit number, okay, 16 में आप यहाँ पर 6 write करोगे, और 1 क्या है आपका, 6 is 1s है, so 1s के नीचे write करें, 1 is 10s, 1 को कह यहाँ पर कोई number नहीं है, तो आप पुरा whole number write करोगे, और 1 को 10s में, और 6 को 1s में write करोगे, 6 plus 5 equal to 11, 11, 11, no any number here in 10s, so you will write 1 को 1 10s में, और 1 को 1 नहीं है, okay, 1 10s हो गया और कब 1 1s हो गया, इसी तरह से 6 plus 4 equal to 10, पर जब आप नीचे आते हो, यहाँ पर देखे, यहाँ, look here, 7 plus 7 equal to 14, 14, 14 में right side, आप 4 write करोगे, and left side 1 is carry, 1 is carry, add in 10s, 10s में आपको add करेंगे, यहाँ पर 1 write करेंगे, carry को आप उपर write करोगे, उसको 10s में add करोगे, 1 plus 1 equal to 2, इसी तरह से 9 plus 3 equal to 12, 12 में आप जानते हो, हम क्या write करेंगे यहाँ पर, हमेसा आप right side यहाँ पर write करोगे, जो 10s है, उसको 10s में add लेते हैं, 1 को 1, यहाँ पर carry add करेंगे, 1, 1, 2, इसी तरह से आप इस question को solve करेंगे, 7 plus 3 equal to 10, right side you will write here 0 and left side 1 is 10s and 0 is 1s, 10s को 10s से यहाँ पर हम add करेंगे, carry link बना लेंगे इसको, और carry को हमेसा उस number में क्या करते हैं, जो आपके बाद यह next number है, इसमें add करके, तब रहा राट किया आपर कोई number नहीं है, space is blank, so 2 plus 1 equal to 3, इसी तरह से आप क्या करोगे, इसको solve करोगे, next page पर भी आपको यही करना है, यहाँ पर भी देखिए, आपको यही करना है, 6 plus 5 equal to 11, one write करेंगे, और one carry लेकी इसमें add करेंगे, इसको आप खुद से करेंगे, खुद practice करेंगे, और जितना practice करेंगे, तब ही आप solve कर पाएंगे, इस तरह से आपको इसको क्या करना है, बुक में अपने फिल करना है, इसको carry लेकर करके solve करना है, इस exercise को, exercise 3.6 है, इसे भी लेक आपको, इसमें सारे addition है, जो है, वो carry पर हैं, carry लेकर क्या प्लियरली, neat and clean, बिल्कुल, इसको solve करना है, और उतना ही आपको practice करना है, जितने ये भी box है, ये यहाँ box है, इनको क्या करना है, फिल करना है, जितने भी बुक में box बने हुए, इस types के, okay, bye.